Hello guys, how are you? I hope you all are doing excellent. This is Ashish Mishra came up with my channel Yours Medicos Library. So guys, इस वीडियो में हम main disease of blood vessels के दूसरे टॉपिक में आए हैं ओके पार्ट टू में ओके ये Pathanatomy का टॉपिक है ओके गाइस जिन्होंने ये वीडियो पहली बार देखना शुरू किया, मैं उनके लिए बता दूँ कि इससे पहला वाला पार्ट प्लीज़ देखिएगा, वो पार्ट कनेक्टेड है ओके जितने भी पार्ट होंगे वो सब एक दूसरे से कनेक्टेड रहेंगे और आपको समझने के लिए बहुत आसानी रहेगी ओके सो ज़्यादा टाइम न लेते हुए मैं इसको कंटिन्यू करता हूँ। सो लेट्स बिगिन गाइस अब आते हैं इस पार्ट में हम क्लिनिकल और मॉर्फोलॉजिकल फॉर्म देखेंगे एथेरोस्क्लेरोसिस का ओके तो इसके अंदर पहला है आओर्टिक एथेरोस्क्लेरोसिस ओके ये मोस्ट कॉमन फॉर्म है ओके जो जो blood vessels के जो डिजीज़ है, उनका मोस्ट कॉमन फॉर्म है ओके आओर्टिक एथेरोस्क्लेरोसिस ओके इसके अंदर दो सब पार्ट है आओर्टिक आर्च सिंड्रोम और लेरिस सिंड्रोम ओके आप डायग्राम में देख सकते हैं कि देखिए गाइस जो भी एथेरोस्क्लेरोसिस आ गया है, समझ जाइए कि blood vessels के जो इंटीमा लेयर है, उसके अंदर फैट डिपॉजिट होना ओके अब उससे पहले का जो भी नाम होगा, उस जगह वो डिपॉजिट हुआ होगा। मतलब आओर्टिक मैंने नाम इसमें दिया हुआ है तो वो आओर्टा में ऑफकोर्स डिपॉजिट होगा। तो आप ये सीक्वेंस में आप देख सकते हैं ओके कैसे कैसे ये डिपॉजिट होता है ओके अब आते हैं पहले वाले सब टॉपिक में, जिसका नाम है aortic arch syndrome okay aortic arch syndrome में सिंपल सा ये बताया गया है कि जो आओर्टा है, उसके अंदर ये फैट का डिपॉजिट हो रहा है ओके जो प्रोटीन और फैट है, उसके डिपॉजिट हो जाते हैं ओके आप देख सकते हैं ओके जिससे स्टेनोसिस होगा मतलब स्टेनोसिस मतलब नैरोइंग ओके जो आओर्टिक आर्च की जो ब्रांचेस होती हैं, उनकी जो माउथ होती है, जो उनकी ओपनिंग होती है, उनमें ये नैरोइंग पोजिशन होते हैं ओके नैरो हो जाता है वो ल्यूमेन ओके जिससे क्या होता है कि ब्लड प्रॉपरली फ्लो नहीं हो पाता ओके अब ब्लड प्रॉपरली फ्लो नहीं होगा तो ऑफकोर्स गाइस तो क्या होगा? तो इसमें ये बताया गया है कि पेशेंट्स को पल्स अपीयर नहीं होगा रेडियल आर्टरी में ओके अब पल्स अपीयर नहीं होगा तो उसमें क्या क्या चेंजेस आएगा? सेरिब्रल इस्कीमिया देखिए गाइस ये हार्ट है ऑफकोर्स हार्ट का पार्ट है तो इससे ब्लड बहुत सारे ऑर्गन्स में जाएगा ओके अगर यही प्रॉब्लम हो गई, यहीं अगर ब्लड अटक गया या यहीं नैरोइंग हो गई या यहीं ब्लड फंस गया है ओके तो प्रॉपरली सब जगह ब्लड पहुंच नहीं पाएगा, जिससे हाइपोक्सिया कंडीशन जनरेट होगी ओके हाइपोक्सिया मतलब ऑक्सीजन की कमी हो जाना ऑफकोर्स ब्लड ऑक्सीजन कैरी करता है ओके तो उसमें देखा जाए तो सेरिब्रल इस्कीमिया होगा ओके तो जो ब्रेन रीजन में प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाएगा ओके विजुअल इम्पेयरमेंट होगा ओके दिखना कम हो जाएगा ओके ब्लाइंडनेस अपीयरेंस होगा ओके और जो स्वॉलोइंग में भी डिफिकल्टी आएगी due to the compression of the oesophagus okay और sometime hoarseness due to the compression of the recurrent nerves okay hoarseness मतलब होता है कि एक तरीके का जो वॉइस होती है प्रॉपर उसमें चेंजेस आ जाना एबनॉर्मल चेंजेस ओके तो इस तरीके से सब नेगेटिव चेंजेस मिलेंगे जब अगर स्टेनोसिस होगा आओर्टिक ब्रांच में ओके मतलब narrowing of the aortic branch okay अब आते हैं दूसरे पार्ट में लेरिश और लेरिके सिंड्रोम ओके इसमें क्या होता है कि ये एक तरीके का जो एब्डोमिनल रीजन होता है या आओर्टिक बाइफर्केशन होता है, उसके अंदर बहुत सारे डैमेज एक तरीके का सेवियर फॉर्म ऑफ डैमेज देखने मिलता है ओके अब इस डैमेज से क्या होता है कि जो ल्यूमेन है आओर्टा का इलियक और जो फेमोरल आर्टरीज हैं ओके उसके अंदर जो एथेरोस्क्लेरोटिक प्लेक जमा हो जाता है, जिससे वो ल्यूमेन नैरो हो जाते हैं स्टेनोसिस हो जाती है ओके और उससे आपको स्टेनोसिस होगा तो इस्चीमिया होगा। गाइस आप सिंपल सा समझ लीजिए कि कहीं भी स्टेनोसिस होगा blood vessels में तो आपको ब्लड प्रॉपरली फ्लो नहीं होगा तो हाइपोक्सिया होगा hypoxia leads to the ischemia okay ischemia भी एक तरीके का कंडीशन होता है जिसमें ऑक्सीजन प्रॉपरली ट्रैवल नहीं कर पाता प्रॉपरली उस रीजन में पहुंच नहीं पाता ओके जिसमें प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगा तो उसमें नेक्रोसिस होने के चांसेस रहते हैं और necrosis leads to the gangrene okay जिसमें पूरा एक सडन सड़ जाता है वो एक तरीके का वो एरिया ओके तो मैंने ये बताया कि जो इस्चीमिया हो चुका है ओके लोअर एक्सट्रीमिटीज़ में आप देख सकते हैं लोअर एक्सट्रीमिटी का पोर्शन है ओके इलियक रीजन में ओके तो उसमें क्या होगा इंटरमिटेंट क्लाउडिकेशन क्लाउडिकेशन का इंटरमिटेंट क्लाउडिकेशन का मतलब होता है लेग पेन सिंपल सा मतलब leg pain okay lower leg में ओके जिससे क्या होगा कि गैंग्रीन होने के चांसेस होते हैं ओके अब गैंग्रीन क्या होता है? गैंग्रीन वो स्टेज होता है जो एक तरीके का लास्ट स्टेज होता है जब ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाता तो जैसे hypoxia leads to ischemia ischemia leads to the condition where the gangrene okay gangrene में क्या होता है कि जो पोजिशन जिस पोजीशन में गैंग्रीन हुआ है वो पोजीशन धीरे धीरे ब्लैक होने लगता है, सड़ने लगता है ओके वो सब चीज़ें हमें देखने मिलती है नेक्रोसिस होने लगती है ओके अब आते हैं दूसरे वाले पार्ट में atherosclerosis of the coronary artery मतलब कि कोरोनरी आर्टरी में एथेरोस्क्लेरोसिस हुआ है ओके तो उससे क्या कॉज होगा? ऑफकोर्स उसमें कॉज होगा इस्केमिक हार्ट डिजीज आप देख सकते हैं डायग्राम में ओके ये नॉर्मल कोरोनरी आर्टरी है और ये एथेरोस्क्लेरोटिक कोरोनरी आर्टरी है ओके आप देख सकते हैं येलो येलो प्लेक जमा हो चुके हैं ओके इसके अंदर ओके जिससे जो ल्यूमेन है वो नैरो हो चुका है ओके उससे क्या होगा गाइस ऑफकोर्स उसमें हाइपोक्सिया होगा hypoxia leads to the ischemia ischemia lead to the gangrene okay उसके बाद आता है सेरिब्रल आर्टरी में एथेरोस्क्लेरोसिस ओके सेरिब्रल आर्टरीज में आप देख सकते हैं okay this leads to the cerebrovascular disease okay आप देख सकते हैं इसके अंदर ओके जो ल्यूमेन है उसके अंदर भी येलो येलो तरीके का प्लेक जमा हो गया है ओके अब आते हैं रीनल आर्टरी में एथेरोस्क्लेरोसिस ओके आप देख सकते हैं डायग्राम में सेम गाइस देखिए सब कुछ सेम है ओके एथेरोस्क्लेरोसिस जिस पोजीशन में होगा उसमें सेम वही चीज़ है ओके और इसमें ये बताया गया है कि अगर जो रीनल आर्टरी में एक जो रीनल आर्टरी होती है ओके उसमें अगर ये एथेरोस्क्लेरोसिस होता है तो उसमें 50 से 70 परसेंट ओके या उससे ज़्यादा नैरोइंग या स्टेनोसिस एरिया हो जाता है ओके और समटाइम थ्रोम्बोसिस के कारण जैसे फॉर एग्जांपल इस रीजन में अगर थ्रोम्बोसिस हो गया है ओके तो थ्रोम्बोसिस के कारण हार्ट अटैक हो सकता है और उसमें बहुत सारे चेंजेस मिलते हैं ओके वेज शेप्ड ओके जो स्कार्स होते हैं या किडनी होती है ओके वो वेज शेप हो जाती हैं या व्रिंकल शेप हो जाती हैं किडनी ओके या आर्टेरियो नेफ्रोस्क्लेरोसिस हो जाते हैं ओके तो ये सब चीज़ें देखने मिलती हैं ओके वहीं बात करें जो रीनोवेस्कुलर हाइपरटेंशन हो जाता है वो भी कभी कभी डेवलप होने लगता है सिम्टोमेटिक वे में ओके not अनसिम्टोमेटिक एसिम्टोमेटिक ओके तो ये ये, ये सिम्टोमेटिक रीनोवेस्कुलर हाइपरटेंशन हमें इस कंडीशन में देखने मिलता है। तो गाइस पूरा मिला के अगर रीनल आर्टरी में एथेरोस्क्लेरोसिस हुआ है तो ये ये चीज़ें हार्ट अटैक या वेज शेप किडनी या रिंकल किडनी या आर्टेरियो नेफ्रोस्क्लेरोसिस या रीनोवेस्कुलर हाइपरटेंशन ये सब चीज़ें हमें देखने मिलती है, ये हमें याद करनी है ओके सिंपल सा। अब आते हैं इंटेस्टाइनल आर्टरीज में एथेरोस्क्लेरोसिस ओके इंटेस्टाइनल में इंटेस्टाइनल आर्टरीज में जो प्लेग येलो प्लेग है वो जमा हो गए हैं ओके जिससे ल्यूमेन नैरो हो गया। सेम चीज़ मैं सेम चीज़ रिपीट कर रहा हूँ ओके अब उसमें क्या क्या होगा? ऑफकोर्स हार्ट अटैक होगा गैंग्रीन होगा इंटेस्टाइन का ओके और अलॉन्ग विथ जो मेसेंट्रिक आर्टरीज होती हैं उसमें भी वो डैमेज हो जाती हैं, जिससे क्या होता है कि जो इंटेस्टाइनल म्यूकोसा है ओके उसमें एट्रोफी आ जाती है with diarrhoea and cachexia cachexia का सिंपल सा मतलब होता है कि वेस्टिंग ऑफ मसल ओके जो मसल है वो वेस्ट होते जाते हैं, बहुत आदमी बहुत पतला हो जाता है, जैसे कि खाना वाना नहीं खाते हैं बहुत एकदम कमज़ोरी आ जाती है ऐसा टाइप का। मसल वेस्टिंग ओके सिंपल सा कैकेक्सिया का मतलब ओके अब आते हैं जो लोअर एक्सट्रीमिटीज़ होती हैं, जो आर्टरीज ऑफ लोअर एक्सट्रीमिटीज़ उसके अंदर एथेरोस्क्लेरोसिस में हम इसके बारे में समझेंगे ओके आप देख सकते हैं डायग्राम में ओके इसमें क्या होता है, जो फेमरल आर्टरी है ओके वो अफेक्ट होती है अलॉन्ग विथ जैसे हमने बताया था कि एथेरोस्क्लेरोसिस में क्या होता है प्लेग है ओके ल्यूमेन नैरो हो चुका है ओके उसमें क्या होगा जो स्किन या सॉफ्ट टिश्यू होगा लेग का, उसमें एट्रोफी आ जाएगा ओके एट्रोफी मतलब होता है एक तरीके का कंडीशन जहाँ साइज़ बहुत छोटी हो जाती है ओके विथ अब यह क्यों आया है? क्योंकि सेम रीज़न है, क्योंकि यहाँ जो फैट डिपॉजिट हो चुका है ओके ल्यूमेन नैरो हो चुके हैं ओके जिससे ब्लड प्रॉपरली सप्लाई नहीं हो पा रहा है इनसफिशिएंट ब्लड सप्लाई के कारण एट्रोफी हो जा रही है ओके और उसके बाद आता है इंटरमीडिएट क्लाउडिकेशन मतलब लेग पेन ओके और जिससे क्या होगा गैंग्रीन और समटाइम वो जो गैंग्रीन होता है वो ड्राई गैंग्रीन देखिए गाइस दो गैंग्रीन होते हैं, दो टाइप के होते हैं वेट और ड्राई ओके तो ये लेग में मोस्टली ड्राई गैंग्रीन ही होता है ओके और इंटेस्टाइनल वाले रीजन में वेट गैंग्रीन होता है ओके सो गाइज ये एक तरीके का मैंने कोशिश किया है शॉर्ट वीडियो रखने का और मैंने कोशिश किया है कि जितना ईजी वे में और जितना क्विक वे में और जितना अच्छे वे में मैं एक्सप्लेन कर सकूँ तो मैंने किया है। और गाइज़ अगर आपको कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट करिएगा ओके मैं ऐसे ही कोशिश करता दूँगा जितना आपको जल्दी टॉपिक या जितने भी सब पार्ट होते हैं उसको मैं कवर अप करते जाऊँ ओके और आपको प्रोवाइड करते जाऊँ ताकि आपका जो भी एग्जाम्स अपकमिंग एग्जाम्स रहेगा उसमें आपका बहुत हेल्प मिल जाएगी okay so guys thank you so much for your attention and if you get any benefit from this so please hit the like button and subscribe my channel. Thank you so much guys.